हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं 11th mathematics. ठीक है, इसमें हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों हमारा जो चैप्टर है वो है trigonometrical Function. ठीक है, trigonometrical Function, तो इसके बारे में हम लोग समझने वाले हैं। इसको हिंदी में हम कहते हैं त्रिकोणमितीय फलन। ठीक है, इसको हम हिंदी में कहेंगे त्रिकोणमितीय फलन। ठीक है, तो यहाँ पे हम समझेंगे सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्रिक होता क्या है या त्रिकोणमिति होता क्या है उसके बारे में, है ना। तो ये जो चीज़ है ट्रिग्नोमेट्रिक जो है वो दो चीज़ों से मिलके बना हुआ है, और वो कौन कौन से हैं, तो फर्स्ट जो है हमारा ट्राइकॉन और दूसरा जो है जिसको हम बोलते हैं मैट्री। ठीक है, ट्राइकॉन का अर्थ होता है ट्राइएंगल, जिसका मतलब हम हिंदी में बोलें तो उसको त्रिभुज कहा जाता है। ठीक है, और दूसरा मैट्री का अर्थ होता है दोस्तों, मीनिंग होता है मेजरमेंट। ठीक है, मेजरमेंट। तो इस मेजरमेंट का मतलब क्या होता है, मापन। इसको हम हिंदी में बोलते हैं त्रिभुज और यहाँ पे इसको हम हिंदी में कहते हैं मापन। ठीक है, मेजरमेंट या मापन। अब बात करते हैं कि पूरा ट्रिग्नोमेट्रिक का अर्थ क्या हुआ। ठीक है, तो ट्रिग्नोमेट्रिक का अर्थ ये होता है complete measurement of a triangle is studies in trigonometry. ठीक है, मतलब हम त्रिकोणमिति में किसी भी एक त्रिभुज का कंप्लीट मेजरमेंट मतलब संपूर्ण मापन को पढ़ते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है। ट्रिग्नोमेट्रिक में या त्रिकोणमिति में किसी भी त्रिभुज का क्या करते हैं, कंप्लीट मेजरमेंट मतलब संपूर्ण मापन करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये चीज़ हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं एंगल के बारे में। ठीक है, एंगल क्या होता है उसके बारे में देखिए। सबसे पहले मैं आपको क्या बताता हूँ, प्लेन बताता हूँ स्टूडेंट। ठीक है, प्लेन बताता हूँ। तो ये देखिए, ये मैं प्लेन बनाया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ठीक है, जो कि एक्स एक्सिस का पॉजिटिव डायरेक्शन ये है और नेगेटिव डायरेक्शन ये वैल्यू है। ठीक है, वैसे ही वाई एक्सिस का पॉजिटिव डायरेक्शन ऊपर की ओर और नेगेटिव डायरेक्शन नीचे की ओर है। ठीक है, अब हम बात करें एंगल क्या होता है। तो एंगल क्या होता है, एक हम स्ट्रेट लाइन खींचते हैं। ठीक है, वह स्ट्रेट लाइन जो है वो एक पोजीशन, सबसे पहले मान लेते हैं कि ये जो स्ट्रेट लाइन है वो सपोज यहाँ पे कोई पॉइंट रहा होगा और वह जो पॉइंट है यहाँ मूव होते हुए मूव होते हुए कहाँ गया, यहाँ पे गया, ठीक है। मतलब कि कोई एक स्ट्रेट लाइन जो कि जिसका इनिशियल लाइन क्या कहाँ पे था, सामान्य इनिशियल पोजीशन वो क्या था, यहाँ पे था, और एंडिंग पोजीशन मतलब अंतिम पोजीशन कहाँ पे था, अंतिम स्थिति यहाँ पे है। तो उन दोनों के बीच में, ठीक है, किसी भी प्लेन में इनिशियल पोजीशन मतलब प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति, ठीक है, अंतिम स्थिति दोनों के बीच में जो भी लाइन के माध्यम से हमको एक कर्व दिखाई दे रहा है या हमको यहाँ पे कुछ मिल रहा है, दोनों के बीच में हमको कुछ मिल रहा है, और वो जो कुछ मिल रहा है उसी को हम क्या बोलते हैं, एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो आप इसी को ही थीटा के रूप में डिनोट करते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये जो होता है वो हमारा थीटा होता है। अब ये जो थीटा होता है दोस्तों ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। देखिए जैसे मैंने बोला एक्स एक्सिस के आगे गया, यहाँ से आगे की ओर गया, तो इसलिए हम इसको पढ़ेंगे पॉजिटिव है। लेकिन यही जो लाइन है वो पीछे की ओर होता तो हम इसको बोलते हैं नेगेटिव है, ठीक है। सपोज ऐसा होता तो इस डायरेक्शन में जब आता तो हम इसको कहते हैं माइनस थीटा है या नेगेटिव आएगा, ये जो वैल्यू है वो नेगेटिव है। तो थीटा का जो मान है वह एंगल का जो मान है वह पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, तो दोनों ही कंसीडर किए जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब हम आगे पढ़ने वाले हैं कि जो एंगल होता है उसका मापन की कितने सारी पद्धतियां होती है, या देखते हैं स्टूडेंट मेजरमेंट ऑफ एंगल या कोण का मापन, ठीक है। तो इसके लगभग हमारे पास तीन पद्धतियां हैं दोस्तों, तीन मेथड है, और इन तीन मेथड के द्वारा हम कोण को माप सकते हैं, ठीक है। तो पहला मेथड है सेक्सागेसिमल सिस्टम, जिसको हम षष्टिक पद्धति कहते हैं हम लोग, ठीक है, हिंदी में। अब ये जो मेथड है उसके बारे में हम बात करें दोस्तों, तो इसमें जो पहला पॉइंट हमारा आता है वो आता है एक राइट एंगल के बारे में, ठीक है। वो आता है क्या है, राइट एंगल। तो one right angle is equals to यहाँ पे 60 डिग्री होता है, ठीक है। यहाँ पे हमको जब भी हम एक एंगल बनाएंगे इसका मतलब हो गया हमने 60 डिग्री बना लिया, ठीक है। और एक डिग्री का मतलब क्या होता है, 1 डिग्री।
आप चाहो तो ऐसा भी लिख सकते हैं। तो 1 डिग्री is equals to यहाँ पे आप लिखेंगे 60 मिनट, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे 60 मिनट्स, है ना। और एक मिनट्स बराबर क्या होता है, अच्छा मिनट को हम इस तरीके से डिनोट करते हैं, आप चाहो तो ऐसा भी डिनोट कर सकते हो, इसको मिटा सकते हैं, ठीक है। तो 1 मिनट is equals to क्या होता है, 60 सेकेंड, ठीक है। ये मैंने 2 टाइम डैश लगा दिया है, तो आप चाहो तो ऐसा भी लिख सकते हो, 60 का ये सेकंड, 2 टाइम डैश में सेकंड को रिप्रेजेंट करेगा, 1 टाइम डैश रहेगा तो मिनट को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये चीज़ हमारे पास रहेगा दोस्तों, ठीक है। मतलब हम षष्टिक पद्धति में क्या क्या बोल सकते हैं उसके बारे में बात करें तो एक राइट एंगल जो है 60 डिग्री कोण बनाता है। दूसरी बात, 1 डिग्री का मतलब होता है 60 मिनट इसमें। और यदि एक क्या बोला जाए, 1 मिनट बोला जाए, ठीक है, 1 डिग्री बराबर 60 मिनट और 1 मिनट बोला जाए तो 1 मिनट जो होता है वो 60 सेकेंड होता है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं हम सेक्सा डेसिमल के बारे में। तो सेक्सा डेसिमल सिस्टम जो होता है, जिसको हम बोलते हैं तो सेंटीसिमल सिस्टम कहते हैं। कि क्या कहते हैं इसको, सेकंड को सेंटीसिमल सिस्टम, ये शतक पद्धति कहलाता है। तो यह जो सिस्टम है दोस्तों, इसमें जो राइट एंगल है, वन राइट एंगल ये जो बनाता है वो बनाता है 100 ग्रेड बनाता है। क्या बनाता है, ग्रेड। इसमें जो मापते हैं वो ग्रेड में मापा जाता है, ठीक है, डिग्री में नहीं। और यदि हम बात करें 1 ग्रेड के बारे में बात करें दोस्तों, तो 1 ग्रेड is equal to होता है 100 मिनट। क्या होता है, 100 मिनट्स ये होता है दोस्तों, ठीक है। और यदि हम यहाँ पे 1 मिनट की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे जो होता है 1 मिनट का मान होता है 100 सेकेंड, ठीक है, 100 सेकेंड यहाँ पे होता है 100 सेकेंड। कौन से पद्धति में, सेकेंड, जो शतक पद्धति कहलाता है उसमें, ठीक है। अब हम बात करते हैं सर्कुलर सिस्टम के बारे में, जिसको हम पढ़ते हैं वृत्तीय पद्धति। यही इम्पोर्टेंट पद्धति है दोस्तों 11th class के लिए, और आगे आने वाले जो भी क्लास हम पढ़ेंगे, जो ये वाला पहला और ये तीसरा, ये जो है बहुत इम्पोर्टेंट मेथड है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन हमारा आता है। तो ये जो होता है वृत्तीय पद्धति क्या है उसके बारे में यदि हम समझें तो पहले हम वृत्त बना लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास एक वृत्त हमने बनाया, ठीक है। अब यहाँ पर इसका केंद्र जो है O है, और ये जो है Are distance से, ओ से आर डिस्टेंस पर एक ए वस्तु रखा गया, ठीक है। और ये ए जो वस्तु है दोस्तों, यह कुछ समय पश्चात बी पर पहुंचता है। तो बी को यदि हम केंद्र से मिलाएं तो ए से लेके बी तक क्या मिलेगा, एक चाप मिलेगा। क्यों कि देखिए ये कर्व के रूप में बन रहा है, इसको हम कहते हैं चाप। मतलब हम ए बी को क्या कहेंगे, चाप कहेंगे या आर्क कहेंगे, आर्क ऑफ ए बी ऐसा पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। और यही बात हम बोलें स्मॉल are के बारे में, तो ये जो स्मॉल are जो है वो कहलाता है हमारा रेडियस, ठीक है। क्या कहलाता है हमारा, रेडियस कहलाता है। और ये जो बीच में जो कोण बन रहा है, ये जो बीच में कोण बन रहा है वही कहलाता है एंगल, ठीक है। क्या कहलाता है हमारा, एंगल कहलाता है। तो ये जो एंगल है जिसको हम थीटा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वह जो थीटा है वह कहलाता है दोस्तों एंगल। एंगल को ही हम हिंदी में कहेंगे कोण, ठीक है। और ये जो कोण होता है क्या होता है, इसका जो मान होता है वह होता है चाप बटे त्रिज्या के बराबर होता है। तो चाप जो है वो क्या है, चाप का जो मान है वो है AB और त्रिज्या जो है वो आर है, ठीक है। तो आप इसको लिखेंगे AB जो है चाप है और त्रिज्या जो है आर है, ठीक है। तो मैंने ये आर का ऊपर में ऐसा लाइन लगाया हुआ है, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन नहीं बनाया हुआ है। यहाँ पे अब ध्यान रखिए ऐसा टाइप का लाइन बनाया है। तो ये जो है आर्क को रिप्रेजेंट करता है, चाप को रिप्रेजेंट करता है। तो AB जो है आर्क है और यहाँ पे आर रेडियस है, ठीक है। अब इसमें हम बात करेंगे वृत्त की परिधि का मान क्या होता है, आप सभी जानते हैं, उसी का यूज करना है अभी हमको यहाँ पे, ठीक है। वृत्त की परिधि या सर्क्यूमफेरेंस ऑफ सर्कल, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं सर्क्यूमफेरेंस ऑफ सर्कल या फिर बोलेंगे वृत्त की परिधि, ठीक है। तो वृत्त की परिधि क्या होता है दोस्तों, उसके बारे में हम बात करें तो वृत्त की जो परिधि का जो मान होता है वह होता है 2 पाई आर, ठीक है। वृत्त की जो परिधि होती है वह होती है 2 पाई आर. और किसी भी वृत्त में, ठीक है, किसी भी वृत्त के द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण, ये एक संपूर्ण चक्कर लगाने से केंद्र पर जो अंतरित कोण होता है वह टोटल होता है कितना, 2 पाई, ठीक है। तो किसी भी वृत्त के द्वारा टोटल एंगल कितना बनता है, 8 सेंटर, ठीक है। किसी भी वृत्त के द्वारा कितने एंगल बनते हैं किसी सेंटर में, तो वो जो सेंटर में कितने एंगल बनते हैं वह बनता है 2 पाई। और कितने डिग्री बनते हैं दोस्तों, तो वह डिग्री बनता है 360 डिग्री बनता है, ठीक है, 360 डिग्री बनता है। तो ये जो 360 डिग्री है उसी के बारे में बात करें तो यदि मैं पाई का जो मान है वो निकालूं तो पाई को हम लिखेंगे, इसको हम रेडियन में पढ़ते हैं दोस्तों, क्या पढ़ते हैं, रेडियन, पाई रेडियन। तो रेडियन जो होगा pi radian is equals to, अच्छा ये मैं रेडियन का मतलब बता दूं आपको, जो कोण होता है उसका जो ऐसे मात्रक होता है वह रेडियन होता है, मतलब इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे तो हम रेडियन में रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो पाई रेडियन जो होता है वो क्या होता है, वो 2 से आप इसको डिवाइड कर दो तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो पाई रेडियन जो होगा वो 180 डिग्री के बराबर होता है दोस्तों, ठीक है। पाई रेडियन जो होता है वह 180 डिग्री के बराबर होता है। और इसी के साथ यदि हम बात करें कि 180 कितने के बराबर होता है, 2 इंटू 90 डिग्री होता है, इसका मतलब 2 गुणित समकोण होता है, ठीक है। एक समकोण में 90 डिग्री बनता है दोस्तों, इसलिए हम बोलेंगे pi radian equals to 2 समकोण या 2 गुणित क्या होता है यहाँ पे 90 डिग्री होता है, ठीक है। समझ में आया इतना, है ना। तो ये चीज़ हमको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। आगे हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन पे वर्क करेंगे। समझते हैं दोस्तों कि यदि हमको कोई चीज़ जो है डिग्री में गिवन हो तो उसको हम रेडियन में कैसे चेंज करेंगे, और रेडियन में गिवन हो, हमारे पास जो एंगल है वो रेडियन में गिवन हो तो उसको हम डिग्री में कैसे चेंज करेंगे। तो फर्स्ट हम बात करते हैं एक्सेस जो एग्जांपल नंबर फर्स्ट है उसके सॉल्यूशन के बारे में। तो एग्जांपल नंबर फर्स्ट का जो सॉल्यूशन है वो हम कैसे लिखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमको डिग्री गिवन है, ठीक है, डिग्री हमको गिवन है दोस्तों, ठीक है। तो वहाँ पे पहले मैं आपको अभी बताया हूँ कि pi radian is equals to 180 degree, ठीक है। तो 180 डिग्री, तो यहाँ पे आप सोचिए, आपको यहाँ पे ये करना है कि 180 से दोनों साइड डिवाइड कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा पाई अपॉन 180 रेडियन और इस साइड आपको मिल जाएगा 1 डिग्री। क्यों? क्योंकि आपने 180 से इसको डिवाइड कर दिया तो 180 से डिवाइड करेंगे तो 1 ही डिग्री बचेगा और इस साइड पाई अपॉन 180 आ गया। ठीक है दोस्तों, तो 1 डिग्री का वैल्यू इतना है, है ना। अब यदि हम एक 120 का दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दें तो हमको जो भी चाहिए था रेडियन में चाहिए था 120 डिग्री का जो मान चाहिए वो मिल जाएगा। ठीक है, तो एक बार मैं आपको साथ में बताता हूँ। आप लिखिए 120 को मल्टीप्लाई कीजिए पाई अपॉन 180 रेडियन में, ठीक है, और राइट साइड में लिखिए 120 इंटू 1 डिग्री। देखिए यहाँ पे मैंने डिग्री नहीं लगाया दोस्तों, ठीक है, क्योंकि मैं 120 का मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, डिग्री का मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, तो 120 का मल्टीप्लाई दोनों साइड किया है, डिग्री इसके बाद में मल्टीप्लाई होगा तो वो डिग्री में आएगा। ठीक है, तो इसलिए ऐसे करूँगा और यहाँ से 0 0 कट जाएगा। अब मैं 12 को जब डिवाइड करूँगा, कितने से डिवाइड करना है मेरे को, 6 से डिवाइड करना है, तो 6 से जब मैं इसको डिवाइड करूँगा कितना मिलेगा मेरे को, तो यहाँ पे 2 मिलेगा, यहाँ पे 6 से डिवाइड करता हूँ तो 3 मिलेगा, तो यहाँ से आ जाएगा हमारा 2 पाई बाई 3 रेडियन। ठीक है, ये इतना मिलेगा। अब इस इतना radian is equals to 120 degree. ठीक है, तो ये हमारे पास मिल जाएगा कितना, ये जो है हमारे पास इसका सॉल्यूशन है दोस्तों। ठीक है, समझ में आया। अच्छा, अब आते हैं इस क्वेश्चन में। ठीक है, इस क्वेश्चन को समझते हैं हम लोग। सेकंड का जो एक्सप्लेनेशन है उस पे आते हैं। सेकंड के एक्सप्लेनेशन के लिए सेम काम करना है, लेकिन कैसे, देखिए हमारे पास गिवन है रेडियन और हमको चाहिए डिग्री में, तो आप क्या जानते हैं, जब सॉल्यूशन नंबर सेकंड जब करते हैं उसमें आइए, आप लिखिए pi radian is equals to 180 degree, ये लिखेंगे। ठीक है, अब आपके पास रेडियन गिवन है, तो जब रेडियन गिवन है ना दोस्तों, तो आप क्या करिए, 1 रेडियन का मान निकालिए, तो पाई को इधर मल्टीप्लाई कीजिए, या मतलब पाई से डिवाइड कर दीजिए दोनों साइड। तो जब पाई से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 1 रेडियन बचेगा, यहाँ पे 1 रेडियन बचेगा, और इस साइड क्या हो जाएगा, 180 अपॉन पाई हो जाएगा। समझ में आया? पाई से आप इधर भी डिवाइड कर दीजिए, पाई से इधर भी डिवाइड कर दीजिए। अब आपको कितने का मान चाहिए, 3 पाई बाई 2 का मान चाहिए, तो आप इसी 3 पाई बाई 2 को दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपको डिग्री में इसका मान मिल जाएगा। चलिए कैसे, तो देखिए 3 पाई बाई 2 मल्टीप्लाई 1 रेडियन ऐसे लिख लीजिए। ठीक है, आप इंग्लिश में लिखना चाहें तो इंग्लिश में, हिंदी में लिखना चाहें तो हिंदी में लिख सकते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे 3 pi by 2 into 120 degree by पाई, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे 1 रेडियन है, अब जब 1 रेडियन मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ तो ये आपको मिलेगा 3 पाई बाई 2 रेडियन मिल जाएगा, ठीक है, ये मिलेगा। अब बात करते हैं राइट साइड। देखिए ये पाई और पाई तो कैंसिल आउट हो गया, 2 से आप इसको डिवाइड कर सकते हैं तो ये 90 आएगा। अब 90 को 3 से डिवाइड कर दीजिए तो 270, अच्छा 90 में डिग्री है इसलिए ये डिग्री में आएगा, तो इसलिए आपको मिलेगा कितना 270 डिग्री। 270 डिग्री मतलब 270 डिग्री बराबर कितना मिल जाएगा, 3 पाई बाई 2 रेडियन मिल जाएगा दोस्तों। तो I hope आप सभी को, मेरे को ऐसा लगता है कि आप सभी इसको समझ गए होंगे कि रेडियन को किसमें, रेडियन को हमको डिग्री में कैसे चेंज करना है और डिग्री को रेडियन में कैसे चेंज करना है, ठीक है। इससे रिलेटेड आपके पास और एग्जाम्पल होंगे, उसको आप ट्राई करिएगा, ठीक है। और इससे रिलेटेड आगे का एग्जाम्पल मैं और बताऊंगा।